Hello learners, welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज मैं आपके साथ क्लास ट्वेल्थ बिजनेस स्टडी में जिस चैप्टर के थ्योरी पार्ट को डिस्कस करने जा रही हूँ, यानी एक्सपेक्टेड theory questions discuss करने जा रही हूँ, वो है आपका चैप्टर फोर Planning. इससे पहले ऑलरेडी चैप्टर वन, टू एंड थ्री के theory questions जो मोस्ट प्रोबेबली आपके आ सकते हैं, यानी चैप्टर में से जो theory questions topic cover करते हैं, वो क्वेश्चंस ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ और आज चैप्टर फोर के डिस्कस कर रही हूँ और आगे चैप्टर ट्वेल्व तक के डिस्कस करूँगी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए। इसके साथ ही साथ समरी भी मैं बना रही हूँ चैप्टर्स की, जिसमें केवल दो चैप्टर्स आपके रिमेनिंग हैं, चैप्टर वन एंड टू। बाकी सारे चैप्टर्स की समरी ऑलरेडी मेरी क्लास ट्वेल्थ बिजनेस स्टडी की प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है, तो आप वहाँ जाके उसे ज़रूर देख लें। So without wasting any time start करते हैं chapter four Planning theory questions. अगर हम बात करें theory questions की तो पहला आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, give the meaning of objectives and budget as a type of plan. यानी ऑब्जेक्टिव और बजट जो एक टाइप ऑफ प्लान है, टाइप्स ऑफ प्लान के अंडर में, उन्हें आपको सिंपली एक्सप्लेन करना है। बहुत ही सिंपल वे में है, मीनिंग एक्सप्लेन करना आसान होता है अगर डायरेक्टली ये क्वेश्चंस आते हैं। और ध्यान दीजिएगा, यहाँ मैंने ऑब्जेक्टिव और बजट का टाइप ऑफ प्लान लिखा है, आ, बाकी भी आ सकते हैं। जैसे आपने कई सारे टाइप ऑफ प्लान पढ़े हैं, प्रोसीजर है, प्रोग्राम है, बजट है, इसके अलावा रूल्स हैं, पॉलिसी है, तो उनमें से भी कोई भी आ सकता है। इसलिए मीनिंग सबके अच्छे से याद ज़रूर कर लीजिएगा। और साथ ही साथ ये जो टाइप ऑफ प्लान के टॉपिक हैं, ये आपके मैच द फॉलोइंग फॉर्म में, यानी एमसीक्यू में जो मैच द फॉलोइंग आती है उसमें भी आने के चांसेस हैं, तो उस फॉर्मेट में भी ज़रूर याद कर लीजिएगा ताकि आपका कहीं पर भी टाइप ऑफ प्लान जो टॉपिक है वो वीक ना हो। Then आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर पे, why is planning, why planning is not ensure guarantee success. ये एक जो है आपका फीचर जो है ये काफ़ी कुछ आपका दिया होता है, एग्ज़ाम में रिपीट भी हुआ है। तो उस केस में पूछा जाता है कि Planning जो है वो गारंटी सक्सेस को इंश्योर क्यों नहीं करता है। तो यहाँ पे आपको मीनिंग ऑलरेडी दे रखा है, जहाँ पे आप लिमिटेशंस पढ़ेंगे वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा कि planning does not ensure guarantee success, तो वहाँ से आप इस टॉपिक को लिख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे, explain any four points of importance of planning function of management. यानी Planning फंक्शन की कोई भी फोर इंपॉर्टेंस बताएं, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है आपका। तो उस केस में आपको इंपॉर्टेंस दे रखी है कई सारी, उनमें से कोई भी एनी फोर जो आपको अच्छे से आती हो। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि डायरेक्ट पॉइंट ही दे दिए हैं तो केवल उन पॉइंट को ही एक्सप्लेन करना होता है।
नेक्स्ट है question number two, explain the steps that are required to be performed by a manager before evaluating all possible courses of action और इन Planning प्रोसेस। अब क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, थोड़ा ट्विस्ट वाला है, ध्यान से समझिएगा। आपको स्टेप्स बताने हैं Planning के जो कि एक मैनेजर परफॉर्म करता है before evaluating all possible courses of action. यानी आपने जो प्रोसेस पढ़े हैं Planning में, उसमें एक स्टेप है आपका जिसमें इवैल्यूएशन करता है manager, evaluating alternative course of action, ठीक है। तो इस स्टेप के पहले जो स्टेप्स हैं वो आपको बताने हैं, उन्हें एक्सप्लेन करना है। तो अगर आपको स्टेप्स अच्छे से याद हो तो स्टेप नंबर फोर है आपका evaluating all all possible courses of action. उससे पहले जो स्टेप आपको बताने हैं वो क्या है, setting objective, developing premises and identifying alternative course of action. ये तीन स्टेप्स हैं जो इस स्टेप के पहले होते हैं, तो वो आपको इसमें एक्सप्लेन करने हैं। इसलिए क्वेश्चन ये जो आपके प्रोसेस से रिलेटेड क्वेश्चन होता है Planning में, वो अक्सर घुमा फिरा के दिया जाता है, तो बहुत ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को, आराम से पढ़िएगा और तब उसका आंसर करिएगा। देन आते हैं अपने इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर वन पे। उससे पहले एक चीज़ और आपको बता दूँ, जब आप थ्योरी क्वेश्चंस लिखेंगे तो ध्यान दीजिएगा कि आप जो हैं कीवर्ड्स को अंडरलाइन ज़रूर करिएगा, मार्किंग ज़रूर करिएगा। ब्लू ही पेन अलाउ है आपको, ब्लू स्केच पेन अलाउ है, तो उससे मार्किंग ज़रूर कर दीजिएगा कीवर्ड्स की। इससे भी एक अच्छा इंप्रेशन आपका पड़ता है, आपके थ्योरी क्वेश्चन और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स अवॉइड हो जाती हैं जब आप कीवर्ड को अंडरलाइन कर देते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आते हैं, explain how Planning reduces overlapping and wasteful activity. ठीक, Planning कैसे रिड्यूस करता है वेस्टफुल एक्टिविटीज़ और ओवरलैपिंग को, ये आपको बताना है। दूसरा है कि Planning कैसे स्टैंडर्ड सेट करता है कंट्रोलिंग प्रोसेस के होने के लिए, और फैसिलिटेट डिसीजन मेकिंग, यानी Planning जो है वो डिसीजन मेकिंग को बढ़ावा कैसे देता है। ये जो आपका टॉपिक है ये आपके, जो इम्पोर्टेंस हैं उनमें दे रखा है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंस में से ही ये पॉइंट अभी मैंने आपको बताया था कि may be possible importance point के वे में भी आ सकते हैं, तो ये इस तरीके से आता है। तो इसके अलावा ये पॉइंट के अलावा भी कोई और पॉइंट हो सकते हैं। तो थ्योरी क्वेश्चंस जनरली आपके Planning से इस तरीके के ही बनते हैं। साथ ही साथ टाइप ऑफ प्लान जब आप याद करें तो ज़रा डिफरेंस बिटवीन भी याद कर लीजिएगा। आपके बुक्स में दे रखा है, सारे प्लान्स के बीच डिफरेंस दे रखे हैं, चार्ट के फॉर्म में बने हुए हैं, तो वहाँ से ज़रूर याद करिएगा, उन्हें एक बार देख ज़रूर लीजिएगा, ताकि अगर आ जाए एग्जाम में तो कुछ तो आप थोड़ा बहुत लिख सकें। सो आई होप ये फाइव क्वेश्चंस जो हैं ये आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे। अगर कहीं कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं जल्दी से जल्दी उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी, क्योंकि आपका पेपर अभी ट्वेंटी सेवन को ही है, बहुत ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है। तो वीडियोस को देखकर कोई भी डाउट हो तो आप तुरंत कमेंट करिएगा, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन ज़रूर कर ली, क्लिक कर लीजिए। And all the best for your exam.